नमस्कार दोस्तों मैं आपका स्वागात रबिनन्दन करता हूं अपने चैनल पर राहु का नच्छत्र परिवर्तर हो रहा है पांच अक्टूबर से तो 5 अक्टूबर 2021 को राहु अपना नच्छत परिवर्तर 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 भी बहुत एहम रोल अधा करता है आपके जिन्दगी में आगे आने वाले वक्त में दीपवली है, दशेरा है, धंतेरस है, भाईया दूज है, नया साल है ये सारे जितने भी तहवार हैं आपके शुब तहवार, ये सब कुछ इसी राहु के नच्छतर में घटित होंगे हम उमीद लगा के बैटते हैं कि क्या ये तहवार हमें खुशियां देंगे या नहीं देंगे तो हमाई उमीद पे हम कितना खरे उतरेंगे, इसका निर्णे कहीं न कहीं ग्रह सितारे करते हैं और उसमें से एक ग्रह है, एहम रोल है ग्रह राहू का, क्योंकि दीपा वाली धन का उस्सव है, धन कमाना, और राहू कल्यूग में धन देने वाले ग्रह माने गए हैं, तो राहू का गोचर, यानि राहू का नच्छेतर परिवर्थन जो है, पाँच अक्टूबर का होगा, यह आगे आने वारी दिवाली, धनतेरस, विजय दश्मी, नह साल पर इसका परभाव होगा, राहू सभी ग्रहों में सबसे ज़्यादा बल्शाली हैं, क्योंकि राहू ही एक नुनात्र ग्रह हैं, जो राजा सूर्व को ग्रहन लगा सकते हैं, बाकि इसी ग्रह के अंदर य ये चमता नहीं है, राहु ही एक ग्रह हैं जो सूर और चन्रमा को ग्रहन लगाते हैं और सूर से दुश्मनी लेना, राजा से दुश्मनी लेना, किसी हिम्मत वाले का काम हो सकता है अन्य छोटे मोटे ग्रहों की बस की ये बात नहीं इसलिए राहू को अतिधिक बलशाली करह माना गया है जोतिश के जो ग्याता रिशी मुनी है उन्होंने कल्यूक के राजा राहू को माना है और वो बलशाली मानते है राहू को सबसे ज़्यादा क्योंकि राहू अच्छे तो सब कुछ अच्छा क्योंकि इस धर्टी पर जितना जो आदमी परसिद्ध है या तो कुछ जो परख्यात है या तो किसी ने बहुत अच्छे काम किये तो वो बहुत परसिद्ध है या तो कोख्यात है यानि की बदमाश है दो ही लोग जो है इस धर्टी पर सबसे जातर नाम कमाते हैं या तो प्रख्यात या तो कोख्यार यानि एक वो जो सादू संथ हो या एक वो जो लुटे रहा हो तो इन दो लोगों के अलावा इस धर्टी पर और किसी तीसरे व्रत्ति का नाम नहीं होता है तो राहू की किरपा से राहू के आशिरवाद से कहले कटिन से कटिन काम आप चुटकियों में कर सकते हैं जो कटिन काम जिसको कोई करने की हिम्मत ना करे ऐसी समस्या आजाए कि इस पहाड को गिराना है तो वही वक्ती गिरा सकता है इस पहाड को जिसका राहु बलवान होगा वही हिम्मत करेगा, वही जुगार लगाएगा, वही तरीके निकालेगा तो राहु बहुत ही बलशाली ग्रहे हैं राहु का नच्चतर प्रवर्तन होगा पांच अक्टूबर 2021 को रोणी नच्चतर से निकल कर कृत्र का नच्चतर में गोचर करेंगे और यहां पर 14 जून 2022 तक वहने वाले हैं नच्चतर पर थोड़ी सी जानकारी आपको दे लेते हैं थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं हम राशियों के बारे में जानते हैं तो नौ राशियां हैं और 27 नच्चतर हैं एक राशी में सवा दो नच्चतर होते हैं ग्रह एक ही राशी में बैठने के बाद अलग-अलग पईणाम देते हैं अलग-अलग लोगों को अलग-अलग पईणाम मिलते हैं की होते हैं तो अलग-अलग नच्छत्रों में जब ग्रह जाता है तो उसका भी रिजल्ट हमें देखना चाहिए तो हमें पूर रूप से ये पता चले जाता है कि हमें इस ग्रह का क्या रिजल्ट मिलेगा नच्छत्र परिवर्तन बहुत ही विशेश है क्योंकि नच्छत्र परिवर्तन और राशी परिवर्तन जब दोनों को हम सही तरीके से समझ लेते हैं तो ही हम एक सही रिजल्ट की तरफ आगे बरते हैं आपको क्या उपाय करने चाहिए जिससे आपको कोई तकलीफ न हो ये सब कुछ राशी परिवर्तन और नच्छत्र परिवर्तन क कुछ ही दिनों में दशेहरा, राम, नौमी, दीपा वाली धन्तेरस जैसे तैवार आएंगे, दो वर्ष आएगा, तो राहू की क्रिपा कैसी होगी, यह जाने बगैर बात नहीं बनेगी, क्योंकि राहू धन के कारत रहे है, अचानक से धन देते हैं, बिना मेहनत के भी कई ब धन्दे देते हैं, जैसे सूरी की राशी सिंग, चंद्रमा की राशी कर्ख और शुक्र की राशी ब्रशब और तोला पर इस परिवर्तन का सबसे ज़्यादा प्रभाव देखने को बिलेगा, क्योंकि कर्थिका नचत्र जिसमें जा रहे हैं राहू, वो सूरी का नचत्र है सिंग राशी वालों को फर्क पड़ेगा, क्योंकि कर्थिका नचत्र में चंद्रमा बल्वान होते हैं, तो कर्ख राशी वाले को भी प्रभावित करेंगे, व्रशब राशी में ही क्योंकि कर्थिका नचत्र आता है, तो व्रशब के स्वामी शुक्र है, तो कर्ख राशी पर सबसे ज़्यादा असर होगा और फिर उसके बाद व्रशब पर होगा तुला पर होगा और उसके बाद सूरी की राशी पर भी इसका असर पड़ेगा तो एक नशेतर परिवर्टन से देखी कितना सारा कुछ आपको समझ में आ रहा है कि कहां कहां पर ग्रह अपना प्रभाव डालते हैं अगर निम्रोलाजी की बात करें तो निम्रोलाजी में राहू का अंक है चार तो जिन लोगों का जन्म 4, 13, 22, 31 तारीक को हुआ है उन पर भी इसका प्रभाव पढ़ने वाला है किसी भी महीने में अगर आप पैदा हुए है चार, 13, 22, 31 तारीक को तो राहू के नच्छत परिवर्टन का असर होगा क्योंकि चार नंबर राहू का अंक होता है कहने का अंस हुआ सिंग राशी, करक राशी, तुला राशी, वरशब राशी और 4, 3, 22, 31 तारीक को पैदा हुए लोगों को थोड़ी साब्धानी बरतनी क्या उशकता यहाँ पर होगी जो लोग सूर से जुड़ा हुआ काम करते हैं, टेकलोजी से जुड़ा हुआ काम करते हैं, शेर मार्केट का काम करते हैं, जुआ, सट्टा, विरेश, समंदी कोई काम करते हैं, एक्सपोर्ट, इंपोर्ट, पैसो का रोटेशन वाला काम करते हैं, शोशल मीडिया से जुड राक्षस हुए थे लेकिन अमरत पीकर देवता बन गए तो राहु जो है सिर्फ सर है राहु क्या है सिर्फ सर और सर के अंदर दिमाग होता है तो राहु के अंदर राम भी है राहु के अंदर रामण भी है क्योंकि पैदा राक्षस हुए थे बाद पे अमरत पीकर देवता ब दानों और मानों दोनों की रचना राहू करते हैं तो मैंने पहले कहा राहू प्रख्याद भी है राहू कुख्याद भी है राहू से क्या लेना है ये आपके उपर निर्भर करेगा आपकी कर्मू के उपर आपकी इच्छा शक्ती के उपर निर्भर करेगा कृतिका नच्छत को इस्त्री नच्छत्र बोला जाता है इस नच्छत्र के स्वामी सूर्य है जो की अगनी तत्व है धन वैवाव सम्मान का नच्छत्र है बैल गाली जो होती है या कहें बैल गाली के आगे जो बैल बंदा होता है वो वरशिफ राशी का चिन है तो पहले के जमाले में जिसके पास जितने बैल होते थे वो उतना ही धन्मान होता था कि कहते हैं हमारे घर में 25 बैल है तो हम एक संपन वेक्टी है तो अब क्या है अब जिसका जितना बड़ा बंगला जितनी बड़ी कार मोटर साइकल खड़ी है उससे हम जज़ करते हैं कि ये वेक्टी कितना अमीर है पहले क्या होता था बैल और बैल गारी क्योंकि पहले कार मोटर साइकल तो होती नहीं थी तो बैल गारियों पर जाते थे यानि पहले बैल से आजकर मोडर गाली से कि तो कृष का नचतर यही दिखाता है सूर हमेशा वक्ष पर आता है वक्ष पर डूपता है यानि पंचुल्टी होती है कृष का नचतर जो है वो गतिशील है काम है टूर है ट्रेवल है पैसा है पैसा भी देखी चलता रहता है टेक्नोलोजी है फाइनेस से जुड़े हुए काम है और यह राहू का परिवरतन ऐसे लोगों जो इन कामों से जुड़े हैं उनके लिए विशेश लावकारी होगा रहू को यह नचेतर विशेश पशंद है विदेश यात्रा वहां खरीदना घर लेना नया घर लेना कृक्तिका नचेतर में अच्छा माना जाता है बढ़िया माना जाता है विदेश जाने वालों की इच्छा पूरी हो सकती है लाब उठाएं इस नश्यत्र परिवर्तन का आगे बढ़ने का रास्ता अब राहू खोलने वाले है और अगनी समंधी काम, इंजिनरिंग वाले काम फाइनिंस, सेना, जासू, सिक्योरिटी विदेश से जो भी संबंध होते हैं काम के उनके को भी लाब होने वाला है रोटेशन करना, जो पैसे का रोटेशन करते हैं पैसे को इदो दो घुमाते हैं उनका काम बढ़िया चलेगा, शेर मार्केट का काम बढ़िया चलेगा जो लोग investment वाले होते हैं, investment bankers वगरा होते हैं, उनका काम बहुर बढ़िया चलने वाला है, तो तयार हो जाईए, राहू 8 मही में 10 दिन तक कृतिका नश्यत्र में होंगे, अपरेल मही में थोड़ी सी विशेश शावधानी रखनी होगी, बाकी आपको यहाँ पर आपके planning और कर्मों के हिसाब से राहू फल दे देंगे, तो आपनी कृतिका नश्यत्र के बारे में छोटी सी जानकारी जालनी कि कितना important होता है, अब क्या उपाय करने पढ़ेंगे, जिससे राहू कंट्रोल में रहेंगे, यह मैं आपको आपकी राशी के सासत बताता रहूगा, हम बात करने जा रहे हैं, राहू का रहू ममण किर्षका नश्यत्र में, आपके दस्वेंगों और για्वें भाव को एक्किवेट कर देगा, राहू को दस्वा और ग्यार्वा घर जो है विशेष रूप से पसंद होता है, उनको अच्छा लगथा है, वहाँ पर लावा घर है, राहू राजनीती है, राहू नेटवर्किंग फील्ड से जुड़े हुए जो लोग है, राजनीती से जुड़े हुए जो लोग है, उनके लिए बहुत ही बेतरी समय यहां पर आने वाला है, नौकरी में प्रमोशन मिलने के पूरे-पूरे चांस है, वैपार बहुत अच्छा चलेगा, राहू आपको गुद्धिमाहत परिश्यमी बनाएंगे, करियर की उचाईयों को आप छू लेंगे, इस दश्चत परिवर्तन में आप धनी, सम्मानी तो परसित इंसान बनेंगे, राहू की किपासे मा की सिहत का ध्यान रखीगा, पारवारी कले कलेश से बचना हो होगा, चोर दुर्विटनाएं लग सकती हैं, ध्यान रखिएगा, करकराशी वालोग के लिए बेहतरीन वक्त है, आपको जो करना है, वो करें, अपने पत्ते मत खोलिएगा, आप अच्छी योजनाएं, अच्छी प्लैनिक मुनाकर, इस शांदार नच्छत परिवर्तन का लाब ले सकते हैं, यह मौका बहुत ही बेतर है, आपको 100% डिजर्वी मिल सकते हैं, अगर आपकी प्लैनिक बहुत अच्छी हुई तो, तो करकराशी वालोग के लिए बहुत ही शांदार वक्त होगा, इस दीपावली में पैसा कमाने का और इतने साल का शुभारम करने का, आपके लिए बहुत बेतर है, एक मौर पंक अपने ऑफिस घर या अपनी पॉकेट में रख लिए, आपको राहू के अशुप प्रभावों से मुक्ति मिलती रहेगी, नमस्कार